वेलकम मेरे दोस्तों आज हम लोग जानेंगे कि गुरंखंड ज्याद कैसे किया जाता है कोई भी समय कर आपके सामने दिया गया होगा तो उसका गुरंखंड कैसे ज्याद किया जाता है तथा गुरंखंड ज्याद करने के बाद उसको सही गुरंखंड निकाला गया है कि नही से दिया गया समीकरम 12 x square minus 7 x plus 1 12 x square minus 7 x plus 1 तो इसका गुरुनखंड ग्याद करने से पहले जो पहला जो चैर है जो पहला बहुपद है 12 x square या 12 x square इसका मल्लिप्लाई हम 1 में करते हैं इसका मल्लिप्लाई कीस में करते हैं तो यहां पर भी हो जाएगा 12 x square उसके बाद जो बीचका पद---7 x इसको ऐसल करते हैं या ऐसे की setting करते हैं कि इसका आपस में मल्लिप्लाई किया जाए तो यहां पर प्लस-12 x square आये और दोनों को एड किया जाए तो माइनस 7x आए एक बतावर ज्यान दिजिएगा जैसे 12x स्क्वाइर है तो इसका जो थार्ड वाला जो पार्ट है यहां पर दिखा है वन इसका टोटल इसमें मल्लिप्लाई वन में करते हैं तो टोटल क्या जाएगा 12x स्क्वाइर और बीच वाले बहुप में किया जा तो 12x स्क्वाइर 12 x स्क्वाइर और उनको एड किया जै जोड़ा जा तो माइनस 7 x और मेरे दोस्तों स्कू हम लिख रहे हैं 12 X स्क्वाइर इसको दो पर्ट में हम बाण दे Village कर दो देक थार्ट हम माइनस 3x और दूसरा हो जाएगा माइनस 4x प्लस 1 प्लस वन हमकूंछ यह को दो पार्ट में बाट दिया थे आप दो से मॉआनस리 एक्स बनेगा और दोसरा पार्ट माइनस पोर एक्स बनेगा इसको बनेगा यहां पर यहां पर देख सकते हैं यहां पर आपके सामने दिख रहा है तो यहीं स्टार्टिंग में आपको बता दिये थे और इनको यदि हम एड करते हैं इन दोनों संख्याओं को यदि एड करते हैं यहां पे देखेगा जैसे यहां पे माइनस 3x और प्लस करते हैं फिन से माइनस 4x करेंगे इसको एड करेंगे तो इक्वल टू किन न होगा माइ क्लिक करने के लिए वहां पे काम करेंगे इसको अब नहीं करने के बाद दो पार्ट नहीं करने माइं leaf दोपदोन कर लिया जाता है जैसे इन दोनों में से इसमें से 3x कामन कर लिया जा रहा है इन दोनों पद में से 3x कामन किया जाए तो यहां पर बचेगा 4x आपस में हम लिप्लाइब करेंगे तो किन्न हो जाएगा 3 प्रोजेक्ट 12 और x x का x square यहां पर माइनस यहां पर 1 बचेगा आपके सामने उसके बाद इस वाले पद में से माइनस 1 कामन करेंगे तो बच्चे का 4x माइनस 1 यहां पर दोनों यहां पर भी आपको दिख रहा है कि माइनस 4x और यहां पर दिख रहा है कि माइनस 4x और दोनों में से 4x-1 कामन हो जाएगा तो हम क्या कर रहा है तो दूसरे कोश्च में बचेगा 3x-1 अब इसको हम क्या कर सकते हैं 4x-1 और दूसरे कोश्च में 3x-1 यह आपका बढ़न खंड निकल करके आ गया कितना गया है 4x-1 और दूसरे किना है 3x-1 अब इसको जांच करना है कि मेरा बढ़न खंड सही है कि नहीं है तो आपको जांच करने के लिए आपको इस समय करने रखेंगे तो इसका मान किना आना चाहिए सुनने आना चाहिए जैसे मान लेजिए अब यहां पर रख रहा है तो यहां पर 12 और एक्स के जब मल्लिप्लाई 1 बाइ 4 का स्क्वार कर दे रहा है उसके बाद माइनस 7 गुरे 1 बाइ 4 कर दे रहा है प्लस यहां पर कर दे रहा है तो यहां पर करेंगे तो 12 मल्लिप्लाई 1 बाइ 4 1 बाइ 4 माइनस 7 बाइ 4 प्लस 1 कर दे रहा है तो आप देखेंगे कि यहां पर 4 3 जा 12 हो जाएगा अर्था 3 बाइ 4 माइनस 7 बाइ 4 प्लस 1 अब इन सब में जो आपके सामने दिख रहा है अब इसमें क्या करेंगे यहां पर एक आ गया है माम दाक्ते समय 3 बाइ 4 आप दूसरे में 7 बाइ 4 प्लस 1 इसमें से लॉस लेंगे तो लॉस लेंगे तो कि ना हो जागा 3 माइनस 4 और यहां पर दिवाइट करेंगे इसमें 4 में तो 1 बचेगा तो 1 का फिर में मल्लिप्लाइए तो 3 होगा यहां पर माइनस अब यहां पर इसमें प्लस 1 मुल्टिप्लाइब प्लस 1 इसमें प्लस 1 इसमें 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 में माण रखेंगे तो सुनने आ जाएगा जब सुनने आजएगा जब तो जो हमारा दिया गया गुरन खंड है वह सही होगा, अब हम एक और गुरन खंड के बारे में पढ़ेंगे, उसकी जनकाली लेंगे कि उसको पैसे साल्व किया जाता है, कि धृट नन्खंडे में दोस्तों टू एक स्कॉयर प्लस एक स्वेड़ी करेंगे आपको जैसे की बतार की जब करेंगे तो कि अब उसके बाद इसको ऐसे सेट करते हैं कि इसके नों पदो को ऐसे सेट करते हैं कि दो पदो डिवाइड करेंगे नया जो पद दो बनाएंगे उसका आपस में तो 6X2 आए और उसको एड किया जाए तो कितना है किया जाता है कामन किया जाता है तो आइए हम उसको उपर से साल करते हैं कि इनको करते हैं इसको ऊपर से साल करके लगाया जाए इसको साल किया जाए इसको कम्प्लेट किया जाए तो इसको हम यहां पर देखें तू यह स्क्वाइर प्लस 6 X PLUS 3 यह कुछ नहीं किया है बस 2 X स्कॉर का मुलिप्लाइइ 3 में हो जाता है तो टोटल 6 X स्कॉर हो जाता है यहां पर 100 नहीं किया जाता है सिर्फ मन में ही कल्कुलेशन करके और उसी के अनुसार यहां पर फैक्टर बनाया जाता है दो फैक्टर जिनका आपस में multiply किया जाए तो यहां पर जितना आएगा उसके बराबर आना चाहिए और उनको add किया जाए जोडा जाए तो 7x के अस्थान पर 7x के बराबर आना चाहि जासा कि 6x ≆ की सीचैसा का jakiś में multiply करेंगे सब्सक्राइ और दोनों को add करेंगे जोफ को सेवन 2चैस आजाए यहां करें रहें यहां पर해야 करेंगे तो यहां पर यहां पर इक्स बचेा और यहां परित्री बचेẳा यांकि क्योंकि यह 2 एक्ष को आपसमें age करेंगे तो 2x यहां पे 3 बचेगा योग कि हम 2x को आपस में करेंगे तो 2x का 2x2 इसक्वार हो जाएगा प्लस का प्लस होगा उसके इसको रख भूड़े 3 इसकर प्लस एक्स हो जाएगा अब इस वाले पद में से प्लस वन कामन करेंगे तो यह प्लस फिरी बच जाएगा अब सब्सक्राइब है बाहर कर दिना कामन कर रहा है तो बचे का 2x प्लस 1 अब यह हमारा जो x प्लस 3 और 2 x प्लस 1 जो आया यही 2 x square प्लस 7 x प्लस 3 का गुरणखंड है यही गुरणखंड हमको जात करना था अब यह हमारा गुरणखंड सही है कि गलत है इसकी जात करने के लिए हम ये प्लस ठीस कर्ण टू जीरो के बराबर करते हैं अर्खात्य क्योंड मैं इदोस क्यूब करें हो माना.. समेकरण में में रखेंगे खाक 10 का त्म के ऐस्थार्ष सक्क्राकर सब्सक्राइब कर दिए प्लस सेवन गोए माइनस थिरी यहां पर यहां पर संख्या है वर्ग का इस सम है तो आलेटी प्लस में हो जाएगा और प्लस यहां पर किना हो जाएगा 73 जाक 21 और माइनस प्लस का मल्टिप्ला हुआ तो माइनस होगा यहां र्थाद 21 प्लस 3 और यह र्थाद यहां पर यहां पर रखेगा अर्था जो गुरंखंड निकलते हैं उनका अपमान निकाल करके इस समिक्रण में लगते हैं तो वह यदि सुन्य के बराबर हो जाता है तो जो हमारा गुरंखंड निकल करके आता है वह कौन रूप से सही है उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है तो गुरंखंड कैसे निकाला जाता है या हम आपको यहाँ पे इस समिक्रण के माध्यम से आपको हम बताए हैं ज़से 2x square plus 7x plus 3 आपके सामने दिया गया है इसका हम 2x square का फिर में multiply कर देते हैं और multiply करने पर जो होता है 6x square आजाए तो ऐसा हम किया है 2x square को उपर से नीचे ला दिया प्लस 6x plus 6x कर दिया प्लस 3 में रहने देते हैं उसके बाद दोनों में से 2x यहां पे कामन होगा है तो x प्लस 3 बच गया है और इसमें से प्लस 1 कामन किया है अब दोनों पदों में से x प पर दिखाया गिया है यहां लकने पर 0के के बेराबर हो जाता है अतर जिया अब कि आपको गुर्णखंद उसी तरीके से निकालना पढ़ेगा तो हमेरे हैं अनुप से सथी है आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बाक्स में जरूर लिख करके भेजें और इससे समद्द कोई सुजाव है तो जरूर दें और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें थैंक्यू मेरे दोस्तों